यूपी के बहराइच में भेड़िए का आतंक जारी, एक और बच्ची को बनाया निवाला, बुजुर्ग महिला घायल, ग्रामीणों में दहशत, लगातार क्षेत्र में भेड़िए कर रहे हमला, वन विभाग भी हो रहा परेशान। उत्तर प्रदेश के बहराइच में भेड़िए का आतंक जारी है। भेड़िए ने आज सुबह चार बजे हमला कर ढाई वर्षीय बच्ची पर हमला कर उसे निवाला बनाया। वहीं महिला पर रात बारह बजे हमला कर घायल कर दिया, जिसे सीएचसी से जिला अस्पताल रेफर किया गया है। बहराइच जिले के महसी तहसील क्षेत्र में आम लोगों की सुरक्षा और भेड़ियों को पकड़ने के लिए विभिन्न जिलों की वन टीम की बारह टीम लगी हुई है। इसके अलावा दो कंपनी पीएससी जवानों के साथ पुलिस लगी हुई है। इसके बाद भी लगातार हमले हो रहे हैं। एक बार पुनः प्रतिदिन हमला होने लगा है। हरदी थाना क्षेत्र के गरेठी गुरुदत्त सिंह पुरवा गांव निवासी अंजलि पर सुबह चार बजे भेड़िए ने हमला कर उसे मार डाला। कुछ दूरी पर गन्ने के खेत से उसका शव बरामद हुआ। बालिका अपनी मां के पास सो रही थी। उसी तरह तहसील क्षेत्र के ग्राम पंचायत कोटिया के मजरा बारह बीघा गांव निवासी साठ वर्षीय कमला देवी पत्नी मोहनलाल पर आदमखोर भेड़िए ने हमला कर दिया, जिन्हें सीएचसी ले जाया गया। यहां पर उनकी हालत गंभीर बताते हुए डॉक्टरों ने जिला अस्पताल बहराइच रेफर कर दिया। 108 एम्बुलेंस से महिला को जिला अस्पताल में रात एक बजे भर्ती कराया गया। महिला का इलाज चल रहा है। वहीं बालिका के शव को पुलिस ने पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश के बहराइच जनपद के महसी थाना क्षेत्र में इस समय भेड़िए का आतंक पिछले कई दिनों से व्याप्त है। यहाँ पर लगातार कार्रवाई की जा रही है। वन विभाग की कई टीमें लगी हुई हैं, साथ ही पुलिस और पीएससी के जवान भी लगाए गए हैं, लेकिन हमला रुकने का नाम नहीं ले रहा। ग्रामीणों में दहशत का माहौल है, लोग परेशान हैं। कब किस पर हमला हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता। इस आशंका से लोग रात भर सो भी नहीं पाते। कई जगहों पर तो लोग रात भर पहरेदारी भी करते हुए नजर आते हैं। उत्तर प्रदेश के महसी थाना क्षेत्र का एक पूरा मामला है, जहां पर लोगों की दुश्वारियां कम होने का नाम नहीं ले रही हैं।
जो पहली वाली है।
भाई एक तो बच्चे वाला हो गया एक ये महिला जो है ये वहाँ है जिला अस्पताल में और एक तीसरे कौन सी है?
हम्म, हाँ। वो खरनिया टेपरा की है।
तो वो वो कहाँ है घटना?
वो भी हॉस्पिटल पे है। वहाँ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल वो भी चली गई रेफर हो गई है।
यहाँ नहीं है सीएससी में दोनों वही है
नहीं नहीं यहाँ कोई यहाँ कोई नहीं। हाँ सब दोनों है।
बन गया?
हाँ।